हुआ मैं हूँ मोहित आप देख रहे हैं टेक्निकल वर्ट्स तो दोस्तो आज फाइनले इंडिया में रेडमी नोट ट्वाइब जी फोन लाउंच हो चुका है तो सबसे पहले में इसी फोन का प्रैस के बारे में बात करो तो इंडिया में रेडमी नोट ट्वाइब जी का 4123 वाले वैरेंट का दाम रखा गया है 18,000 रुपे और रेडमी नोट ट्वाइब जी का 6123 वाले वैरेंट का दाम रखा गया है इंडिया में 20,000 रुपे लेकिन दोस्तो फिस्टेसेल में आप लोग इसी फोन को बाई करते हो तो टोतल आफर विको 2500 रुपय का इसी फोन में आफर विको आफर देखने को मिल जाएगा मतलब कि दोस्तो फिस्टेल में आप लोग रेड्मीं Note 12 5G फोन को बाई कर सकते हो 35,000 रुपय में तो दोस्तो आज मैं बात करने वाला हूँ, Redmi Note 12 5G में आप सभी को कैसे डिसकाउंट मिलने वाला है, धाई हजार रुपे का, और क्या आप सभी को इस फोन को बाई करना चाहिए, या फिर बाई नहीं करना चाहिए, मैं सारा कुछ बात करने वाला हूँ इसी वीडियो में, तो आप लोग मेरा टेलिग्रम चैनल को जाउन करते हो, तो वहाँ पर मैं आप सभी को सेल के बारे में यूट्यूब से भी पहले जानकारी देते रहता हूँ, तो आइए दोस्तो आज के इस वीडियो को मिलगाँ पर इस्टार्ट करते हैं, तो आइए सबसे पहले में यहाँ अगर आप सभी के पास फश्टे सेल में कैसे डिसकाउंट मिलने वाला है, जखिए, अगर आप सभी के पास फश्टे सेल में आईसी ऐसे बैंक का कार्ड है, तो आप सभी को इस कार्ड से फ्लैट 15,000 रुपे का ओफ दिया जाएगा, मतलब कोई कार्ड लगा के आप लोग इस फ़ोन को फश्टे सेल में बाई कर सकते हो, साहे 16,000 रुपे में, अगर दोस्तों आप सभी के पास आईसी ऐसे बैंक का कार्ड नहीं है, तो यहाँ पर आप लोग एक्शेंज ओफर लगा सकते हो, अगर आप लोग यहाँ पर एक्शेंज ओफर लगाते हो, तो इसमें आप लोग यहाँ पर कार्ड ओफर लगा सकते हो, या फिर आप लोग यहाँ पर एक्शेंज ओफर लगा सकते हो, अब आप लोग यहाँ पर यह जरू सोचे रहोगे कि मैंने तो आप सभी को वीडियो की स्टैटिंग में बता था कि हम सभी को इस फोन में धाई हजार अगर आप लोग यहां पर दूसरे ब्रांट का फोन को एक्षेंज करते हो रेड में नोट टूल 5G के साथ तो उस फोन में आप सभी को देढ़ हजार कही एक्ष्टा आफ दिया जाएगा लेकिन दोस्तों अगर आप सभी के पास कोई भी साउमी का फोन है तो उसमें आप सभी को धायेजा रुपए का और आप लोग यहां पर ईसमें रखन में रखना है तो आप सभी को एक बार में को 피쳐's देखने को मिलता है पूल hd पॉश लेगाफ का एमुलेट वाला डिस्प्रेय तेरा मेगा पीक्सल का सेल्फी कैमरा अडा-टालिस मेगा पिक्सल के साथ टिर-पल-ी-र कैमरा का सेट एप अडा-तालिस मेगा पिक्सल का दूसरा कैमरा तो देखिए फीचर्स के मामले में हम सभी को इस फोन में कोई भी कमी देखने को नहीं मिलती है लेकिन दोस्तों मेरे विचार से इस फोन का प्राइस थोड़ा सा और कम होना चाहिए था इंडिया में 15,000 रुपे या फिर मैक्सिमम 16,000 रुपे जो कि दोस्तों 15 या फिर 16,000 रुपे में ये मिलता है तो हम सभी के लिए बेश्ट होने वाली थी लेकिन अभी आप लोग आपर कार्ट लगा के या फिर एक्षेंज आफर लगा के इस फोन को बाई कर सकते हो 15,000 रुपे में देखिए अगर आप लोग आपर आफर लगा के 56,000 रुपे में लेते हो तो मेरे विच्ण से आप लोग आपर ले सकते हो या फिर exchange offer नहीं लगाना चाहते हो तो इससे अच्छा भी आप लोग buy कर सकते हो Flipkart से Poco X4 Pro 5G को मातर 15,000 रुपे में अगर Poco X4 Pro 5G phone को buy करते हो तो उसमें भी हम से भी को base features देखने को मिलता है प्लस दोस्तों उस phone में हम से भी को 5,000 mAh बैटरी के साथ 67W का fast day charging अभी लेवल मिलता है जबकि आप से भी को Redmi Note 12 5G में 33W का ही fast day charging देखने को मिलता है उस phone में भी मतलब की Poco X4 Pro 5G में भी हम से भी को 120Hz का AMOLED वाला display देखने को मिलता है प्लस Snapdragon का 695 वाला processor जबकि आप लोग आपर compare करते हो 4 Gen1 को 695 processor के साथ जो की थोड़ा सा बेटर ही निकल के आता है 695 processor तो इसलिए मैंने आप से भी को बोला अगर आप लोग आप इस phone को offer लगा के buy करते हो तो ठीक है अगर आप से भी के पास card नहीं है या फिर आप लोग यहाँ पर exchange offer नहीं लगाना चाहते हो तो मेरे विचार से आप लोग आपर Poco X4 Pro 5G phone को buy कर सकते हो तो दोस्तों मैंने आप से भी को इस वीडियो में ये बता दिया कि आप से भी को इस phone में धाई जार रुपे का कैसे आप देखने को मिलेगा और क्या हम सभी को Redmi Note 12 5G phone को buy करना चाहिए या फिर buy नहीं करना चाहिए मैंने इसके बारे में भी आप सभी को बता दिया तो आज के इस वीडियो में बस द्ते ही था अगर वीडियो चलो वीडियो को लाइक करना इस चैनल को सब्स्राइब करना और हाँ इस वीडियो को सेर करना नह भोलना तब तक करए ज nih बंदय मात्रम जय भादर